दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको शेयर मार्केट में जब भी आप ETF खरीदते हैं तो ETF खरीदने से पहले आपके दिमाग में ये विचार आता है कि हमें कौन से ब्रोकर के साथ जाना चाहिए, कहाँ पर हमें कम चार्जेस लगेंगे। तो ऐसे में आज मैं आपको कंपेयर करके बताने वाला हूँ भारत के चार बेस्ट Demat Account के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास टॉप चार Demat Account है जो कि टॉप फोर में यही आते हैं। जब भी हम ETF खरीदते हैं या सेलिंग करते हैं तो उन पे बहुत ज़्यादा चार्जेस लगते हैं। कौन से ब्रोकर के साथ हमें जाना चाहिए जहां पर हमें कम से कम चार्जेस लगें, और जब मैं आपको बताऊंगा तो आप ठीक है आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि इतने चार्जेस लगते हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है। दोस्तों सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हो हमने यहां पर ठीक है ग्रो, अपस्टॉक एंड काइट देखने को मिलेगा, zerodha एंड Angel One, चारों जो है Demat Account open कर रखे हैं। और यहाँ पर मैं कंपेयर करके बताने वाला हूँ कि हमारे लिए बेस्ट कौन सा होने वाला है ETF के केस में। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास जो है ग्रो Demat Account में हमने HDFC Nifty small cap 250 ETF को ओपन किया है, जो कि आपको प्राइस देखने को मिलेगा एक सौ छियासी रुपये उन्नीस पैसे। सेम यही ETF हमने यहाँ पर जो है ओपन कर रखा है और सेम ETF हमारा यहाँ पर होने वाला है और सेम ETF हमारा यहाँ पर होने वाला है Angel One में। अब दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा ग्रो में। तो ग्रो में आप देखेंगे दोस्तों हम बाइंग पर जाते हैं, इस ETF को बाइंग करते हैं और यहाँ पर मैं क्वांटिटी डालूंगा एक। आपके सामने दोस्तों मैंने एक क्वांटिटी डाल दी और यहाँ पर हम मार्केट प्राइस लेते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे कि हमें ये कितनी कॉस्ट में पड़ता है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं दोस्तों अगर हम ग्रो की बात करेंगे एक ETF खरीदने पर जिसकी वैल्यू आप देख रहे हो एक सौ छियासी रुपये उन्नीस पैसे है, तो कितने चार्जेस देने पड़ रहे हैं। यहाँ पर ब्रोकरेज का दस पैसा है, एक्सचेंज ट्रेड का एक पैसा है, जीएसटी दो पैसा है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन चार्ज उन्नीस पैसा है और स्टैम्प ड्यूटी तीन पैसा है। टोटल मिलाकर दोस्तों अगर आप इसको देखेंगे तो ये निकल कर आएगा थर्टी फाइव पैसा, पैंतीस पैसे हमें देने पड़ने हैं ग्रो में एक ETF खरीदने के लिए HDFC small cap 250 ETF। अब दोस्तों सेम ETF को HDFC, ठीक है, निफ्टी स्मॉल कैप 250 ETF को हम खरीदने वाले हैं दोस्तों अपस्टॉक में। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अपस्टॉक में हमने यह ओपन कर रखा है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रेगुलर, नीचे हमने एक क्वांटिटी डाल दी है, मार्केट प्राइस वही है दोस्तों, आपको देखने को मिलेगा एक सौ छियासी रुपये तिरसठ पैसे। तो यहाँ पर हमने एक रुपया डाल, एक क्वांटिटी डाली है। यहाँ पर हम जाएंगे मार्केट पर, मार्केट पर जाने के बाद यहाँ पर रिक्वायर्ड पर क्लिक करेंगे और जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आएंगे चार्जेस। यहाँ पर आप देख सकते हो सेम ETF को अगर हम खरीदते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा दोस्तों कि हमें सत्ताईस पैसे का चार्ज देना पड़ रहा है अपस्टॉक में, ठीक है, इसी ETF को खरीदने के लिए सत्ताईस पैसे चार्ज करना पड़ रहा है। अब चलते हैं दोस्तों zerodha यानी कि काइट में। यहाँ पर हमारा पास HDFC का, ठीक है, टू फिफ्टी ETF है, बाइंग पर क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर हमने वन क्वांटिटी डाल दी है, मार्केट यहाँ पर हमने रखा है। अब यहाँ पर आपको चार्जेस देखने को मिलेंगे, मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो आपको देखने को मिलेगा उन्नीस पैसा।
यानी कि दोस्तों सेम ETF को अगर हम जाते हैं zerodha में खरीदने के लिए तो 19 पैसे चार्ज हो रहा है। अब चलते हैं Angel One में, तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों H D F C two fifty small cap, ठीक है, हमने ETF जो है यहाँ पर ओपन किया है। उसके बाद मैं बाइंग पर क्लिक करूँगा, हमारे सामने आ चुका है। यहाँ पर रेगुलर पर क्लिक करके क्वांटिटी में मैं एक डाल दूंगा और एक डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कितना चार्जेस हैं। तो देखो सेम ETF है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, सेम प्राइस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों ओनली चार पैसा लग रहा है। तो अगर हम एक ETF buy करते हैं, ठीक है, इन चारों Demat Account में, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं ग्रो में लग रहा है दोस्तों पैंतीस पैसा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ Upstox में लग रहा है दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे सत्ताईस पैसा, यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और इसके साथ साथ अगर हम zerodha में जाते हैं तो उन्नीस पैसा लगता है। और इसके साथ साथ अगर हम जाते हैं Angel One में तो सिर्फ चार पैसा लगता है, ठीक है, Angel One में सिर्फ और सिर्फ चार पैसा है। तो इससे पता चलता है कि दोस्तों Angel One बहुत ही सस्ता है। अब यहाँ पर हम क्वांटिटी बढ़ा देते हैं। क्वांटिटी दोस्तों हम यहाँ पर करेंगे अब पूरी हंड्रेड। मैंने यहाँ पर हंड्रेड क्वांटिटी कर ली। हंड्रेड क्वांटिटी करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे चार्जर्स, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा अप्रोक्सीमेटली में, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों ब्रोकरेज। अब देखो सबसे पहले आप देख लो ग्रो ऐप में अगर आप सेम ETF में हंड्रेड क्वांटिटी बाइंग करते हैं तो देखो नौ रुपये तिहत्तर पैसे हो गए, तिरसठ यहाँ पर हो गए, जीएसटी एक रुपया सतासी पैसा हो गया, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन चार्ज उन्नीस रुपये छियालीस पैसा हो गया और सेबी का टर्नओवर दो पैसे हो गया, स्टैम्प ड्यूटी दो रुपये बयानवे पैसे हो गए, इन्वेस्टर प्रोडक्शन फंड दोस्तों दो पैसा हो गया। अगर हम इसको टोटल करेंगे तो हमें दोस्तों यहाँ पर जो चार्ज देना पड़ रहा है वो चौंतीस रुपये पैंसठ पैसे देना पड़ रहा है। तो मैं इसको एक बार नोट कर लूँगा। ग्रो में दोस्तों हंड्रेड क्वांटिटी का चौंतीस रुपये पैंसठ पैसे, ठीक है, यहाँ पर हमें जो है पे करना पड़ रहा है। अब यहाँ पर हम जाएंगे दोस्तों Upstox में। अब यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको देखने को मिलेगी क्वांटिटी। मैं एक बार बैक करूंगा और यहाँ पर मैं हंड्रेड कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर हंड्रेड कर दिया, ठीक है। हंड्रेड करने के बाद मैं यहाँ पर जाऊँगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों चार्जेस, तो मैं यहाँ पर एक बार क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर चार्जेस पर क्लिक करूँगा तो चार्जेस पर आप देखेंगे दोस्तों सेम हंड्रेड क्वांटिटी अगर हम Upstox में, ठीक है, खरीदते हैं तो हमें यहाँ पर देना पड़ रहा है दोस्तों चवालीस रुपये सत्तावन पैसे। आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर एस्टिमेटेड है, ठीक है, चवालीस रुपये सत्तावन पैसे यहाँ पर हमें जो है सेम हंड्रेड क्वांटिटी अगर हम बाय कर रहे हैं, ठीक है, H D F C small two fifty, ठीक है, तो यहाँ पर देना पड़ रहा है। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर zerodha यानी कि काइट की, तो इसको बंद करेंगे। यहाँ पर मैं हंड्रेड क्वांटिटी कर देता हूँ और यहाँ पर मैं रिफ्रेश करूँगा तो आप चार्जेस देख सकते हैं दोस्तों बाईस रुपये सैंतीस पैसा हमें, ठीक है, ये पड़ रहा zerodha में। अब मैं यहाँ पर Angel One में जाता हूँ और यहाँ पर दोस्तों हंड्रेड क्वांटिटी में कर देता हूँ, यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर मैं टोटल चार्ज पे क्लिक करूँगा तो आपको देखने को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ तीन रुपये बावन पैसे, ठीक है, तीन रुपये बावन पैसे हमें जो है यहाँ पर चार्ज पड़ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों कितना ज़्यादा चार्जेस है। यानी कि अगर आप ETF खरीदते हो तो मैं आपको बता दूं आपके लिए best demat account होगा दोस्तों Angel One, क्योंकि देखो सेम क्वांटिटी हमने यहाँ पर खरीदी है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हो एच डी ग्रो ऐप में, तो भाई हमें देना पड़ रहा है यहाँ पर चौंतीस रुपये पैंसठ पैसे। अगर हम जाते हैं Upstox में तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आप चवालीस रुपये सत्तावन पैसे।
ठीक है, अगर हम यहाँ पर जाते हैं काइट में तो हमें देना पड़ रहा है बाईस रुपये सैंतीस पैसे। और सेम यही क्वांटिटी हंड्रेड क्वांटिटी अगर हम खरीदते हैं यहाँ पर जाकर दोस्तों Angel One में, तो हमें सिर्फ और सिर्फ देना पड़ रहा है तीन रुपये बावन पैसे। तो आप देख सकते हो ज़मीन आसमान का अंतर है, इतना ज़्यादा ब्रोकरेज हमसे लेते हैं। अब दोस्तों सेम, ठीक है, अगर हम इसी ETF की एक हज़ार क्वांटिटी, ठीक है, ग्रो ऐप में खरीदते हैं तो हमें जो यहाँ पर चार्जेस देने पड़ रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे सामने निकल कर आएंगे। और इसको अगर आप टोटल करेंगे तो ये निकल कर आएगा दो सौ पचपन रुपये तेईस पैसे। यानी कि दोस्तों ग्रो ऐप में एक हज़ार क्वांटिटी खरीदने के दो सौ पचपन रुपये तेईस पैसे हमें देने पड़ रहे हैं, क्योंकि सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन फीस एक सौ चौरानवे रुपये लग रहा है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप देखेंगे तो स्टैम्प ड्यूटी उनतीस रुपये लग रहा है, जो कि बड़ी अमाउंट है, और ब्रोकरेज बीस रुपये है। अब ब्रोकरेज बीस रुपये होगा तो इन सब पर दोस्तों जितने भी हैं इन पर अट्ठारह परसेंट जी एस टी भी लगेगा, ठीक है। तो एक हज़ार क्वांटिटी का यहाँ पर हमारा जा रहा है दो सौ पचपन रुपये तेईस पैसे। अब यहाँ पर मैं जाता हूँ अप स्टॉक में, और अप स्टॉक में जाने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर कर देता हूँ एक हज़ार क्वांटिटी, ठीक है, मैंने कर दिया। उसके बाद यहाँ पर मैं रिक्वायर्ड पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर चार्जेस देखूंगा तो दोस्तों निकल कर आता है दो सौ सैंतालीस रुपये, ठीक है, दो सौ सैंतालीस रुपये मेरे को देने पड़ेंगे दोस्तों एक हज़ार क्वांटिटी खरीदने पे अप स्टॉक पर। देख रहे हो आपके सामने है दो सौ सैंतालीस रुपये के लगभग, दो सौ छियालीस रुपये सात पैसे आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर हम चलते हैं, ठीक है, काइट में। तो यहाँ पर मैं इसको एक बार बैक करूँगा, बैक करने के बाद यहाँ पर आ गया, मैं एक जीरो और बढ़ा दूंगा, एक हज़ार क्वांटिटी हो गई। अब मैं रिफ्रेश करूँगा, यहाँ पर हमारे सामने आ गया। तो भाई अगर हम जाते हैं zerodha यानी कि काइट में खरीदने के लिए तो हमारा जाता है दो सौ इक्कीस रुपये सत्तर पैसे, देख रहे हो, क्योंकि यहाँ पर ट्रांजैक्शन टैक्स जो है वो एक सौ छियासी रुपये है। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी ट्रांजैक्शन चार्ज आपको देखने को मिलेगा, लगभग एस्टिमेटेड चार्ज जो है वो दो सौ छियालीस रुपये के आसपास है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हो ये सारे के सारे चार्जेस हैं। अब वही अगर Angel One में हम जाते हैं और यहाँ पर हम एक हज़ार क्वांटिटी कर देते हैं तो आप देखेंगे दोस्तों सिर्फ और सिर्फ हमें जो चार्ज देने पड़ रहे हैं वो कितने हैं, नॉर्मल से चार्ज है दोस्तों। यहाँ पर आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ पैंतीस रुपये बाईस पैसे, ठीक है, पैंतीस रुपये बाईस पैसे, ठीक है, हम जो है पूरी एक हज़ार क्वांटिटी खरीद लेंगे। तो भाई इस हिसाब से आप देखो तो भाई Angel One में ज़मीन आसमान का अंतर है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखो सबसे पहले तो ट्रेड वैल्यू एक लाख छियासी हज़ार एक सौ नब्बे रुपये की है, और यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी आपको लगभग उतनी ही देखने को मिल जाएगी। मैं क्लोज करूँगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एक लाख छियासी हज़ार एक सौ नब्बे रुपये, एक लाख एक सौ, एक लाख छियासी हज़ार एक सौ नब्बे रुपये की, ठीक है। हम यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं तो भाई इतने ज़्यादा चार्जेस हैं, और और Angel One पर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर देखेंगे पैंतीस रुपये बाईस रुपये के जो है चार्जेस देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों ये तो बाइंग का था, अब मैं यहाँ पर सेलिंग का भी बता देता हूँ। देखो अगर हम ग्रो ऐप में, ठीक है, ETF sale करते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तो सेम है, उसी एक ही हमने जो है यहाँ पर ETF ले रखा है H D F C small का टू फिफ्टी, ठीक है। तो एक हज़ार क्वांटिटी आपको देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पर मैं चार्जेस देखूंगा तो देखेंगे आपको देखने को मिलेंगे बीस रुपये, छः रुपये अट्ठानवे पैसे, चार रुपये नवासी पैसे, एक सौ छियासी रुपये बीस पैसे और उन्नीस पैसे। टोटल अगर आप इसको करेंगे तो ये निकल कर आएगा लगभग दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा दो सौ अट्ठारह रुपये, यानी कि एक हज़ार क्वांटिटी अगर सेल करते हैं हम ग्रो ऐप में तो दो सौ अट्ठारह रुपये देना पड़ेगा। अब यहाँ पर हम चलते हैं दोस्तों अप स्टॉक में। अप स्टॉक में मैं यहाँ पर सेलिंग यहाँ पर करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम गए sale पर हम जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों हम जो है यहाँ पर एक हज़ार क्वांटिटी डाल देंगे। उसके बाद डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड चार्ज देखने को मिलेगा। मैं इस पर क्लिक करूँगा तो दो सौ अट्ठारह रुपये का चार्ज लग रहा है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो भाई upstox में दो सौ अट्ठारह रुपये है। अब हम चलते हैं यहाँ पर zerodha में, तो यहाँ पर हम सेलिंग वाला पार्ट देख लेते हैं। कैंसिल करूँगा, हम सेलिंग पर जाएंगे और जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं एक हज़ार क्वांटिटी कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखो एक सौ तिरानवे रुपये सत्तर पैसे जा रहा है। अब यहाँ पर एंजल वन पर जाएंगे और एंजल पर Angel One पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी विंडो। मैं इसको कट कर देता हूँ। कट करने के बाद सेल पर जाएंगे। सेल पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है डिलीवरी में हम एक हज़ार क्वांटिटी डाल देंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो टोटल जो चार्ज निकल कर आए हैं वो नौ रुपये पंद्रह पैसे हैं। अब देख लो यहाँ पर ज़मीन आसमान का अंदर है, यानी कि जहाँ पर एंजल वन नौ रुपये पंद्रह पैसे चार्ज कर रहा है, वहीं पर आपके सामने ग्रो है दोस्तों जो कि चार्ज कर रहा है लगभग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कैलकुलेटर में दो सौ अट्ठारह रुपये। इसके साथ साथ यहाँ पर हम जाएंगे upstox में तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक सौ अट्ठानवे रुपये और अगर हम zerodha में जाएंगे तो एक सौ तिरानवे देखने को मिलेगा और एंजल वन में देखने को मिलेगा ओनली नौ रुपये। तो भाई मैंने आपको कंप्लीट तरीका बता दिया। अगर आप ETF ke liye best demat account देख रहे हैं तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ एक Demat Account है जो कि है एंजल वन। अगर आप एंजल वन में, ठीक है, बाइंग करते हैं, सेलिंग करते हैं ETF की, तो मामूली से चार्ज आपको देने हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा कि पैसे मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदेंगे, हज़ारों में क्वांटिटी खरीदेंगे, तब जाकर दोस्तों आपको जो है यहाँ पर कुछ ही पैसे दस बारह रुपये का चार्ज पड़ेंगे। तो भाई ऐसे में मैं आपको ये बताऊंगा कि ETF के लिए सबसे best Demat Account होने वाला है एंजल वन। एंजल वन में अपना Demat Account open करने के लिए, ठीक है, इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके आप जो है अपना एंजल वन में Demat Account open कर सकते हैं और ETF में जो है बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।